नमस्कार साथियों, मेरा नाम दीपेंद्र सिंह रावत है और हम चर्चा करेंगे मध्य प्रदेश में भर्तियों को लेकर और उस श्रेणी में आज हम बात करेंगे सिर्फ मध्य प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा को लेकर। अन्य जो परीक्षाएं हैं उनको लेकर हम अगला वीडियो फिर से लेकर आएंगे, उसमें बात करेंगे। तो यहाँ मध्य प्रदेश में जो पुलिस भर्ती है उनको लेकर ट्रेंड अभी स्टार्ट हुआ है, MPpolicebhartido। ये अभी ट्रेंड कर रहा है और आप सभी लोगों की भी जिम्मेदारी है, जो लोग अभी जुड़ रहे हैं वीडियो से देखते जा रहे हैं, आप लोग इसे ट्वीट करें, बार-बार ट्वीट करें। लेकिन ट्वीट करने में ये आप ध्यान रखें थोड़ा सा कि एक घंटे में ट्वीट करें तो दो बार, तीन बार, चार बार ट्वीट करें, लगातार उसको दस बीस बार ट्वीट ना करें, अदरवाइज आप गवर्नमेंट की हाईलाइट में आ जाओगे। मे बी आपका ट्विटर जो अकाउंट है जहां से आप ट्वीट कर रहे हैं उसको सस्पेंड कर दिया जाए, होल्ड पर डाल दिया जाए। तो इन सब चीजों से अपन को बचना है, सही तरीके से अपन को इसको ट्रेंड में लेके आना है। अब ट्रेंड में लेके आना है, उसका क्या फायदा होगा, अब अपन उसके दो तीन एग्जाम्पल, बिल्कुल रिसेंट एग्जाम्पल अपन देखते हैं। जैसे बच्चन साहब को कोरोना हुआ था तो लोगों को वो न्यूज बहुत पसंद थी, तो इतना कि हर न्यूज चैनल पर उनके जो एक्टिविटीज थी वो चल रही थी। सभी जो गवर्नमेंट के बड़े-बड़े लोग हैं उनने भी ट्वीट करके उनके लिए चिंता व्यक्त की थी। तो ये था, वो जनता का मुद्दा था। दूसरा अहम मुद्दा सुशांत सिंह जी के केस का, जो सुसाइड और मर्डर जो भी है उसमें सीबीआई इंक्वायरी होगी, लोगों को इतना पसंद है और हर न्यूज चैनल पर भी चल रहा है। तो ये लोगों का ट्रेंड जो उनको पसंद होता है वो उनके सामने रिफ्लेक्ट होने लगता है। तो इसीलिए हमें अब अपने इंटरेस्ट को चेंज करके दिखाना होगा गवर्नमेंट को कि गवर्नमेंट को, हमारी गवर्नमेंट को ये बताना होगा कि हम क्या चाहते हैं। जब ज्यादा से ज्यादा MPpolicebhartido ट्रेंड करेगा तो गवर्नमेंट को पता चलेगा कि हमारे युवा या हमारा देश क्या चाहता है, हम किस पर बात करें। और ये जो भर्ती परीक्षा है तीन साल से, पिछले तीन साल से नहीं आई है, युवा परेशान है, इसमें ओवरेज होने का खतरा बहुत ज्यादा हो जाता है। तो वहां पर बिल्कुल डायरेक्शन जिंदगी की बदल जाती है। कुछ लोगों को मजबूरन छोड़ना पड़ता है और कुछ लोग समय लेकर इस फील्ड में आते हैं। और ये मध्य प्रदेश है, यहाँ पर हर तरह के युवा हैं जो समय लेकर, कोई छह महीने का, कोई आठ महीने का, कोई एक साल का समय लेकर आता है, समय उनका समाप्त होता है, वो अपनी डायरेक्शन बदल लेते हैं। कुछ लोगों को मजबूरन बदलना पड़ता है, जिसमें सबसे क्रिटिकल, सबसे गंभीर जो हो जाता है हमारी बहनों का विषय हो जाता है। वो कैसे कैसे अपनी शादी को रुकवाकर समय लेकर आती हैं और उनके पिता उनको पढ़ा रहे हैं। हम समझ सकते हैं मध्य प्रदेश में है, वो पढ़ा रहे हैं उनको, और उनका सरवाइव करना इतने लंबे समय तक, कब तक वो अपने घर पर ना बोलें। तो ये विषय गंभीर है, सरकार को इसके बारे में सोचना चाहिए। इसलिए हम इसे ट्रेंड करेंगे और एक दिन नहीं, दो दिन नहीं करेंगे, हम इसको लगातार ट्रेंड में बनाए रखेंगे।
और सभी लोग मिलकर इसको बनाए रखेंगे। हम टीचर्स की जिम्मेदारी है कि हम सभी जितने लोग हमारे साथ हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं, हम सबको लेकर आगे बढ़ें। तो इसी क्रम में हम भी कोशिश करते हैं एक और सभी टीचर्स कर रहे हैं, जिसमें जो अहम नाम है वो चौहान सर का नाम है, दिनेश चौहान सर का नाम है, अवधेश भदौरिया सर का नाम है। ये खास नाम है जो बहुत ज्यादा प्रयास कर रहे हैं। तो आप चाहें इनसे यूट्यूब पर जुड़ें, कहीं से भी जुड़ें, आप देखेंगे वो बहुत मेहनत कर रहे हैं। और ये आप लोगों की लड़ाई है, युवाओं की लड़ाई है और टीचर्स इसमें पूरा सहयोग करेंगे और हर स्थिति में वो आपके साथ खड़े रहेंगे। अब विशेष अपील आप लोगों से जो जुड़ने के लिए है वो है जो युवा दूर दराज बैठे हुए हैं, जैसे ग्वालियर, मुरैना, सबलगढ़, श्योपुर या नीचे बुरहानपुर वगैरह या मंडला, छिंदवाड़ा वगैरह, जो 4 सितंबर को आह्वान किया गया है भोपाल आने का, जो युवा नहीं पहुंच सकते, अगर वो नहीं पहुंच सकते तो बिल्कुल पहुंचने का बहुत अधिक दबाव नहीं है किसी के ऊपर, सब स्वतंत्र हैं। लेकिन क्या कर सकते हैं वो, वो MPpolicebhartido को ट्रेंड में ला सकते हैं। वो वहां बैठकर आपको जो डाटा मिल रहा है उसका उपयोग करके आप समझ गए हैं कि वो क्यों और कितना जरूरी है। अब ये तो बात की हमने किसकी, जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो। अब जो लोग तैयारी नहीं कर रहे हैं वो भी इसमें सहयोग करें। जैसे तैयारी ना करने वालों में माता पिता, तैयारी करने वालों के भाई बहन और दूसरे लोग जो अभी इस फील्ड में नहीं है लेकिन हो सकता है कुछ समय के बाद वो इस फील्ड में नजर आए। सभी की जिम्मेदारी है कि हमारी मीडिया जो भटक चुकी है, सरकार जिसके दिमाग में या जिसके जहन में अभी ये मुद्दा उस तरह से नहीं है जिस तरह से होना चाहिए, तो हमारी जिम्मेदारी है इस मुद्दे को फ्रंट में लेकर आए। सभी लोगों की जिम्मेदारी है। तो आपसे विनती है, निवेदन है सभी लोगों से, पेरेंट्स से जिनके हाथ में मोबाइल है, एंड्रॉइड जो चला रहे हैं, गेम्स जो खेल रहे हैं, सभी से निवेदन है कि सब अपना अपना सहयोग, या हम बोलें ये एक पुण्य यज्ञ है, बड़ा यज्ञ है, आप सभी की आहुति उसमें चाही गई है। अपना योगदान चाहे मोबाइल से हो या भोपाल पहुंचकर हो, जरूर दें, जरूर दें। और रही भोपाल पहुंचने की बात, जो युवा साथी भोपाल पहुंच सकते हैं वो जरूर पहुंचे चार को। और आंदोलन में भी ये ध्यान रखें, आप कहीं भी या आप जिले जिला स्तर पर या ब्लॉक लेवल पर भी आप अगर इकट्ठा हो रहे हैं तो पहली चीज जो कोविड के नॉर्म्स हैं आप उनका विशेष रूप से पालन करें। और हम संविधान के अंदर हम इकट्ठा हो रहे हैं, संविधान के अंदर रहते हुए हम इकट्ठा हों और शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बात को रखें। हमारी मांग है कुछ ऐसा नहीं है कि जबरदस्ती कहीं पर अपन को फॉलो करवाना है। हमारी सरकार है, हमारे लिए है, बस मुद्दा सामने आने की बात है, वो जरूर सुनेगी और जरूर सारी चीजें होंगी। तो मर्यादा का बहुत विशेष ध्यान रखना है कि हमें बहुत अच्छे तरीके से, शांतिपूर्ण तरीके से कि एक उदाहरण हो मध्य प्रदेश के युवा कि इस तरह से मांग रखी जाती है शांतिपूर्ण तरीके से, जिस स्तर पर भी आप इकट्ठा होते हैं। बाकी जो इकट्ठे नहीं हो पा रहे हैं, घर पर बैठे हुए हैं, बहनें जो नहीं पहुंच सकती, आपसे विशेष अनुरोध है जो पहुंच सकती हैं वो पहुंचे, जो नहीं पहुंच सकती वो इसको जरूर ट्रेंड में लेकर आए। इसका डिस्कशन आप अपनी फैमिली से करें, भाई बहन से करें, जितनी जगह पर आप गली नुक्कड़ में इसका डिस्कशन कर सकते हैं वो करें आप, क्योंकि अपन लोगों के पास अभी प्लेटफॉर्म नहीं है कि हम आज तक खोलेंगे उसमें ये मुद्दा हमें रिफ्लेक्ट होगा, दिखेगा, या बड़े और न्यूज़ चैनल्स हैं उनमें ये मुद्दा दिखेगा, नहीं दिखेगा। हमें अपना मुद्दा खुद बनाना है, उसका बवंडर बनाना है, हमें खड़ा करना है हमें मुद्दे को। तो जरूरत है हर जगह पर उसकी चर्चा करने की, और फिर आप देखेंगे कि आपकी वो छोटी-छोटी चर्चाएं कितना विशाल रूप धारण करती हैं और गवर्नमेंट जो एक्शन लेगा आप देखना उसमें किस तरह से एक्शन होते हैं। तो आपके लिए सरकार है, आप उसको कोशिश करें कि वो ट्रेंड में आए। जो लोग भोपाल जा रहे हैं उनसे भी निवेदन है, जो सक्षम लोग हैं वो कुछ लोगों को साथ में अगर लेकर जा सकते हैं तो वो जरूर लेकर जाएं। दूसरा, दूसरा जो लोग जाना चाहते हैं लेकिन सक्षम नहीं है, तो उनको जो सक्षम व्यक्ति उनके आसपास लग रहे हैं, कोचिंग के टीचर्स अपने जो भी लग रहे हैं, दूसरे कोचिंग के टीचर्स भी आप संपर्क करें, उनसे डिस्कस करें, सर अगर जा रहे हैं आप लोग तो अगर हो सकता है तो मैं भी चलना चाहता हूं, मैं भी सहयोग करना चाहता हूं और मैं भी शामिल होना चाहता हूं। इस तरह से डिस्कस करके आप लोग प्लान तैयार कर सकते हो जाने का। लेकिन कंट्रीब्यूशन के लिए आप लोग तैयार रहें, ये ना सोचें कि अकेले मेरे, मैं अगर नहीं करूंगा तो क्या होगा। आप एक छोटा सा एग्जाम्पल लेकर देख सकते हैं कि एक गांव में, बिल्कुल छोटा सा एक मिनट का एग्जाम्पल है, एक गांव में आ, खीर बनाने का तय किया गया कि भंडारे में खीर बनाते हैं अपन, और उसमें तय किया गया पंचायत में कि सभी लोगों से एक एक लोटा दूध की डिमांड की गई कि सभी घर से एक एक लोटा दूध आ जाएगा और हम भंडारा बड़े आराम से संपन्न करेंगे, उसमें खीर बनाएंगे। एक बूढ़ी अम्मा ने सोचा कि एक लोटा मेरा दूध अगर इस गांव में नहीं जाएगा तो क्या फर्क पड़ेगा, बाकी सब लोग तो लेके ही आएंगे, मैं ले जाती हूँ और पानी का लोटा लेकर जाती हूँ, उसमें डाल दूंगी, क्या दिखेगा, पता ही नहीं चलेगा किसी को कि मैंने पानी डाला है या दूध डाला है। और शाम को जब वो बड़ा बर्तन खीर बनाने के लिए खोला गया तो आश्चर्य की बात ये थी वो पानी से भरा हुआ था।
आप समझ गए होंगे कहने का अर्थ क्या है कि सभी लोगों ने सोचा कि हम अगर पानी डाल देंगे तो क्या फर्क पड़ेगा। तो आपको ये नहीं सोचना है कि आपका योगदान नहीं होगा तो क्या फर्क पड़ेगा, बहुत फर्क पड़ेगा। बूंद बूंद से घड़ा भरता है। आपके योगदान की अति आवश्यकता है। आप समझ लें कि जो आंदोलन शुरू हो रहा है वो आपसे शुरू हो रहा है, आप ही उसके अग्रणी सीढ़ी हैं। आप शुरू करें उसे, आप जितना ट्रेंड कर सकते हैं उसे ट्रेंड करें, अहम भूमिका निभाएं। तो उम्मीद है सभी लोग कंट्रीब्यूट करेंगे और इसको फैलाने की कोशिश करेंगे, सभी का सहयोग करेंगे। और रही बात टीचर्स की, तो अपने टीचर्स से भी बोलें कि वो भी आगे आएं, जहां लोकल लेवल पर, जिला लेवल पर सभी लोग अपने टीचर्स से संपर्क करें और टीचर्स इसमें योगदान देने के लिए, जितनी मेरी व्यक्तिगत रूप से टीचर्स से बात हुई है, सभी लोग पूरा योगदान देने के लिए तैयार हैं। तो आप लोग कहीं भी पीछे ना हटें, सभी आपके साथ हैं, माहौल आपके साथ है, समय आपके साथ है, बहुत पॉजिटिव हैं, आप आगे बढ़ें, सब होगा और सारी चीजें पॉजिटिव होंगी। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद और जुड़े रहें। अगली वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे मध्य प्रदेश की अन्य भर्तियों को लेकर अहम, बहुत अहम चर्चा कि कहां कहां पर वैकेंसीज हैं और कहां पर गवर्नमेंट से चर्चा करके उन पर बात की जानी चाहिए, वो सब अगली वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। आज के लिए नमस्कार। उम्मीद है कि आप लोग जुड़ेंगे और इस मुद्दे को बहुत आगे तक लेकर जाएंगे। जय हिंद, जय भारत साथियों।